गूगल एड्स कोर्स के इस वीडियो में आज आप सीखेंगे कि जब आप गूगल एड्स कैंपेन बनाते हैं तो उसमें एक ऑप्शन आता है languagesettings का, उसका क्या यूज़ है और कैसे आप उसको इस्तेमाल करें। दोस्तों, हम जनरली जब एड्स चलाते हैं तो मैंने देखा है, because मैं इतने समय से एड्स चला रहा हूँ, हमारी टीम चला रही है और बहुत सारे हज़ारों लोग हमसे सीखते हैं, तो languagesettings का सही यूज़ वो नहीं करते। तो आप सीखें कि कब आप लैंग्वेज सेटिंग का यूज़ करेंगे। और ये उन लोगों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जो एक पर्टिकुलर रीजनल लैंग्वेज को टच कर रहे हैं या एक रीजन को टच कर रहे हैं जहाँ पर एक अलग भाषा बोली जाती है, ठीक है। तो बहुत फ़र्क पड़ता है। मान लीजिए आपको इंडिया में ऐड चलाना है, बट आपको ऐड उनको दिखाने हैं जो हिंदी भाषा के अंदर एड्स देखना पसंद करते हैं, ठीक है, जिसमें हिंदी में लिखा है। तो इस तरीके से ऐसी आपको टिप्स ट्रिक्स बताएंगे हम, आपको languagesettings का सही यूज़ बताएंगे। प्रैक्टिकल वीडियो है, टिप्स ट्रिक्स हर चीज़ है, because अगर लैंग्वेज सेटिंग में भी आप गलती करते हो तो आप अपनी सही ऑडियंस मिस कर देते हो। तो आपको अच्छे से गूगल एड्स सिखाना ही हमारा मोटिव है। हर छोटी बड़ी चीज़ आप सीखोगे। उम्मीद करता हूँ पूरा कोर्स अच्छे से सीख रहे होगे। और गूगल एड्स के साथ साथ अगर आप Facebook, LinkedIn, Twitter, SEO, social media, affiliate marketing जैसे 50 से ज़्यादा डिजिटल और टेक्निकल कोर्सेज सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल से फ्री सीख सकते हो। और आने वाले कुछ सालों के अंदर कई सौ कोर्सेज हम आपको सिखाने वाले हैं, तो इसलिए आप तुरंत चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि कुछ मिस ना हो। चलते हैं और सीखते हैं।
तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि गूगल एड्स में आप लैंग्वेजेस की जो सेटिंग होती है, जो सेटिंग आप देख रहे हो, इसका सही से इस्तेमाल कैसे करें। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता सकता हूँ, 15 साल हो गए हमें SEO, Google ads और एजेंसी चलाते हुए, digitalmarketing करते हुए। हम देश विदेश के क्लाइंट्स को हैंडल करते हैं, हज़ारों लाखों लोगों को पढ़ाते हैं। और सबसे ज़्यादा अगर गूगल एड्स में कहीं मिस्टेक होती है तो या उसको इग्नोर कर दिया जाता है, वो है लैंग्वेजेस, लैंग्वेज सेटिंग। और ये जो मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, क्योंकि हर कैंपेन जब भी आप गूगल एड्स में बनाओगे तो वहाँ पर लैंग्वेजेस आपको सेलेक्ट करनी होती हैं। और वहाँ पर अगर आप उसको इग्नोर करोगे तो हो सकता है आप <clears throat> उस ऑडियंस को तो ऐड दिखाओ जिसको आप दिखाना चाहते हो, उसके साथ साथ हो सकता है 10, 15, 20 लाख उन लोगों को भी ऐड दिखा दो जिनको आपको ऐड नहीं दिखाना, तो वहाँ आपका पैसा हो गया वेस्ट, ठीक है, वहाँ पर ओवर स्पेंडिंग हो गई। तो चीज़ों की ऑप्टिमाइजेशन तब होती है जब हर सेटिंग को अच्छे से यूज़ करा जाता है। यही marketingfundas का मकसद है। जैसे कि हमने लोकेशन सेटिंग के ऊपर आपको प्रॉपर वीडियो दी है गूगल एड्स के अंदर, ठीक है, सर्च नेटवर्क्स के ऊपर दी है और हर तरीके की सेटिंग के ऊपर दे रहे हैं।
अब लैंग्वेज सेटिंग अकेले काम नहीं करती, बाकी की जो सेटिंग्स हमने आपको सिखाई हैं लाइक लोकेशन एंड अदर, क्योंकि लैंग्वेज कहाँ होगी, एक लोकेशन में तो लोग बोलेंगे ना, एक एरिया के अंदर, इसलिए लोकेशन सेटिंग का वो वीडियो आपने उम्मीद करता हूँ देख लिया होगा, वरना अच्छे से देख लेना, क्योंकि लोकेशन और लैंग्वेज इंटरकनेक्टेड है कहीं ना कहीं। तो <clears throat> अब लैंग्वेज सेटिंग क्या है, यहाँ पर <clears throat> जब मैं आपको कुछ 2-3 एग्जाम्पल्स और केस स्टडीज भी बताऊंगा, ये वीडियो बहुत इंटरेक्टिव होने वाला है और ये आपके को अच्छे से क्लैरिटी देगा। केस स्टडी भी बताऊंगा और यहाँ पर कैसे गूगल डिटेक्ट करता है, कैसे गूगल को पता लगता है कि हाँ भाई ये लोग फलानी भाषा जानते हैं और ये जो एडवर्टाइजर है ये इस इंग्लिश या हिंदी स्पीकिंग या तमिल स्पीकिंग या पंजाबी स्पीकिंग के लोगों को मेरे को ऐड दिखाना चाहता है, तो मैं इन्हीं लोगों को ऐड दिखाऊं, तो गूगल को कैसे पता लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले <clears throat> मैं आपको दिखाऊं कि इस ऑप्शन के अंदर बाय डिफॉल्ट इंग्लिश आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि जब हम अपना एड अकाउंट वगैरह बनाते हैं या अपनी सेटिंग्स वगैरह करते हैं तो वहाँ पर हम अपनी जो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज भी इंग्लिश डाल देते हैं, ठीक है। तो एक वो रीज़न होता है, और ये बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश ही यूनिवर्सल चलती है, वो भी रीज़न होता है। अब यहाँ पर अगर मैं इंग्लिश हटा दूँ तो यहाँ पर ऑल लैंग्वेजेस आ गया। और अगर अब इंडिया के अंदर मैं ऐड चला रहा हूँ, ठीक है, तो <clears throat> यहाँ पर अगर ऑल लैंग्वेजेस है तो मेरा ऐड उस लोकेशन में, जो भी लोकेशन मैंने टारगेट करी है, मान लो मैंने इंडिया करी है तो इंडिया में, अगर मान लो मैंने दिल्ली करी है तो दिल्ली में, तो अगर यहाँ पर ऑल लैंग्वेजेस है तो उस लोकेशन पे कोई भी लैंग्वेज बोलने वाला बंदा हो, चाहे वो हिंदी बोलता है, इंग्लिश बोलता है, तमिल बोलता है, मलयालम बोलता है, पंजाबी बोलता है, ठीक है, कोई भी भाषा बोलता है, उसको मेरा एडवर्टीजमेंट दिखेगा। अब <clears throat> मान लीजिए, अब यहाँ पर आपको पहले हम बात करते हैं कि गूगल कैसे डिटेक्ट करता है कि भाई किसको दिखाएं, फिर मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे सेटिंग करनी है, आपको किन बातों का ध्यान रखना है। तो 2 3 4 पैरामीटर्स हैं जिनमें गूगल देखता है कि मैं कैसे दिखाऊं। पहला तो है, जब आप गूगल अकाउंट या गूगल एड्स अकाउंट जब भी क्रिएट करते हो तो हमेशा वहां पर आप अपनी कुछ इंफॉर्मेशन फिल करते हो, लैंग्वेज, एज वगैरह, कई सारी कुछ इंफॉर्मेशन होती हैं जो आप फिल करते हो। प्लस ऑटोमेटिकली भी तो वो आपकी लोकेशन और सब चीज़ें ले ही लेता है ना। दूसरी चीज़, वो आपकी हर एक्टिविटी को, क्योंकि आप कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हो तो आप अपनी मेल में तो साइन इन होते ही हो, अपने अकाउंट में तो साइन इन होते ही हो। आप कोई भी एक्टिविटी करो, आप गूगल पे जाके लाइक यहाँ पर <clears throat> कुछ टाइप करते हो, तो यहाँ पर अगर मैं टाइप कर रहा हूँ, ठीक है, how to use LinkedIn navigator, तो गूगल को पता है ना कि हाँ भाई ये जो है ये इंग्लिश में टाइप कर रहा है, उसके अलावा अगर बहुत सारे लोग हैं जिनके मोबाइल में या लैपटॉप में इंडिया के अंदर जो हिंदी बिल्कुल हिंदी भाषी है और हिंदी में ही इंटरेक्ट करते हैं, तो उनके कीपैड्स भी हिंदी में होते हैं, तो ये सब वो हिंदी में लिखते हैं। मोबाइल यूज़र भी बहुत सारे हैं जो हिंदी में मैसेज टाइप करते हैं, हिंदी में सब चीज़ें करते हैं। और आपकी डिवाइस में बाय डिफ़ॉल्ट आपने कौन सी सेटिंग कर रखी है, बहुत सारे लोग इंडिया के अंदर हैं जिनके मोबाइल में जो डिवाइस में जो लैंग्वेज सेटिंग है वो हिंदी है। ऐसे ही इंडिया एक अलग अलग कल्चर्स का, अलग अलग रीजन्स का एक अटूट, मतलब यहाँ पर सब लोग एक साथ हैं, चाहे वो किसी भी राज्य से हैं या किसी भी उससे आ रहे हैं। तो वहां पर अगर आप लैंग्वेज की, क्योंकि ये कोई यूके नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश बोली जाती है, <clears throat> ठीक है, ये इंडिया है, यहाँ पर पचासियों तरीके की लैंग्वेज बोली जाती है। तो अगर आपने लैंग्वेज सेटिंग ही सही नहीं करी तो आप कैसे कर लोगे? तो पहला तो है जब आप अकाउंट क्रिएट करते हो, दूसरा है जब आप खुद कुछ चीज़ें लैंग्वेज, जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो उसमें सर्च करते हो, तीसरा है आपके मोबाइल या डिवाइसेस के अंदर, लैपटॉप वगैरह के अंदर कौन सी लैंग्वेज सेटिंग आपने कर रखी है, ठीक है। फिर आप चीज़ें सुनते भी हो, यूट्यूब सुनते हो, कोई भी चीज़ सुनते हो, तो आप किस तरीके के वीडियोस, किस तरीके के पॉडकास्ट वगैरह सुनते हो। तो इस तरीके के बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जिसके थ्रू गूगल को पता लगता है कि ये वो ऑडियंस है जो इस भाषा को प्रेफर करती है। अब अगर आप इंडिया की बात करो तो यूजुअली अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर लोगों को, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, ज़्यादातर लोगों को तीन लैंग्वेज तो पता है, इंग्लिश, हिंदी और जो उनकी खुद की रीजनल भाषा है। मान लो कोई पर्सन तमिल, मतलब तमिलनाडु में है, अब उसको हिंदी आती ही है, ठीक है, ज़रूरी नहीं बहुत अच्छी आती हो बट आती होगी। बहुत सारे लोग हैं मैं जानता हूँ वो साउथ के हैं बट उनको बहुत अच्छी हिंदी भी आती है, इंग्लिश तो उनकी अच्छी होती ही है और अपनी रीजनल लैंग्वेज उनको आती है, तो मतलब उनको तीन लैंग्वेजेज आती हैं। अब ऐसे आप पंजाब ले लो, पंजाबी भी आती है, हिंदी भी आती है, इंग्लिश भी आती है। ऐसे ये रीजनल भी हो गई ना, और ये कोई छोटे लोग नहीं, वहाँ करोड़ों लोग रहते हैं। <clears throat> तो इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम जब टारगेट करते हैं, अब मैं आपको केस स्टडी देके समझाऊंगा, आपको बहुत आसानी से समझ में आएगा कि आप कैसे टारगेट चूज करोगे लैंग्वेज। पहले हम एग्जाम्पल देते हैं एक प्रोडक्ट का। मान लो आप एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट बनाते हो। अब आयुर्वेदिक प्रोडक्ट ऐसा है जो जनरली रूरल एरियाज में, गांव या छोटी सिटीज के अंदर ज्यादा बिकता है, जहां पर लोग उतने मतलब फॉरवर्ड नहीं है, उतने ज्यादा एडवांस नहीं है, वो लैंग्वेज वगैरह भी हिंदी यूज करते हैं। अब आपका जो प्रोडक्ट है वो लोग बेसिकली खरीदेंगे जो हिंदी जानते हैं, हिंदी सुनते हैं, हिंदी लिखते हैं। तो आप यहाँ पर हिंदी कर दो।
अब आपने हिंदी सेलेक्ट कर लिया, <clears throat> अब होगा क्या, गूगल की प्रेफरेंस ये हो गई कि अब मैं आप अपने आयुर्वेदिक प्रोडक्ट को बेचने के लिए कोई ऐड चला रहे हो तो गूगल उन लोगों को ऐड दिखाएगा जो जनरली हिंदी बोलते हैं, हिंदी सुनते हैं, हिंदी में ही टाइप करते हैं, ठीक है। तो वो बेसिकली आपकी ऑडियंस वो उस तरीके से हो गई, ठीक है। अब ये तो एक मैंने प्रोडक्ट का एग्जांपल दे दिया। अब दूसरा है, मान लो <clears throat> आपको जो अपना ऐड चलाना है वो आपको चलाना है तमिलनाडु के अंदर। आपका ऐसा कोई प्रोडक्ट है जो साउथ में तमिलनाडु के अंदर काफ़ी ज़्यादा उसकी डिमांड है, बिकेगा, तो आप यहाँ पर क्या करोगे, आप यहाँ पर तमिल लिख दोगे। तो अब यहाँ पर <clears throat> Google को इंडिकेशन मिल गया कि भैया ये जो ऐड है ये तमिल भाषा से जो कनेक्टेड है, जो उसमें इंटरेस्टेड है, उन लोगों को दिखाऊंगा। अब मान लो आप मेरे को अपना ऑनलाइन digitalmarketing का कोर्स सेल करना है, तो मैं यहाँ पर सब कुछ हटा के और लैंग्वेजेस भी कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे को तो पूरे इंडिया में अपना सेल करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर और लैंग्वेजेस मैंने कर दी कि हिंदी तो मैक्सिमम लोगों को आती ही है, अब भले उनको इंग्लिश भी आती है या क्या कहते हैं दूसरी अपनी रीजनल लैंग्वेज भी आती है, बट मैं ऑल लैंग्वेजेस करके मैं चाहता हूँ हर पर्सन को हमारा ऐड दिखे। तो हमने एक पर्टिकुलर वो स्पेसिफिक नहीं करा कि इंग्लिश करा या हिंदी करा। तो इस तरीके से आप एरिया स्पेसिफिक भी अगर काम कर रहे हो तो उस एरिया की रीजनल लैंग्वेज जरूर सेलेक्ट करना। अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है जो उन लोगों को में ज़्यादा बिकेगा जो इंग्लिश और एमएनसी और इस तरह के कॉर्पोरेट्स में ज़्यादा काम करते हैं, तो इंग्लिश ज़रूर रखना। कुछ ऐसा है जो रूरल एरियाज में जहाँ पर हिंदी भाषी लोग ज़्यादा हैं तो वो अपना ऐसे रखना। तो इस तरीके से आप जो भी एरिया चूज़ करो, लोकेशन, ठीक है, और जिस तरीके की ऑडियंस को आपको टारगेट करना है उनकी भाषा आपको समझनी पड़ेगी। अगर एक भाषा है तो उसको टारगेट करो, दो में आपको लगता है दोनों आती होंगी तो दो टारगेट करो। तो इस तरीके से आप अपनी languagesettings पे अगर फोकस करोगे तो आप, अगर आपका टारगेट ऑडियंस 20 लाख है तो आप 50 लाख को ऐड नहीं दिखाओगे। 30 लाख को ऐड क्यों दिखाना जहां पर आपका ऑडियंस है ही नहीं, तो वो पैसा वेस्ट हो रहा है ना। जो काम 500 रुपये में हो सकता है दिन में, वो आप 1000 रुपये में क्यों कर रहे हो? तो इस बातों का ध्यान रखना। उम्मीद करता हूँ अच्छे से क्लैरिटी आई होगी। Thank you.
तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज या डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग हमसे लेनी है तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट और यूजफुल लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप उनका यूज कर सकते हैं। Thank you for watching Marketing Fundas.